हेलो दोस्तों, आज हम जा रहे हैं वेव सिटी से murthal लॉन्ग ड्राइव पे और कुछ मेरे पति का चटर पटर खाने का मन था तो हम निकल लिए हैं। वैसे तो मैं डाइटिंग पे थी, पर मेरे हस्बैंड जब बोलेंगे, इतना ज़्यादा फोर्स करेंगे तो मुझे अपने डाइटिंग पे पत्थर रखा और मैं निकल गई उनके साथ। अब आई तो मैं यहाँ बहुत बार हूँ और बहुत सारे ढाबे हमने ट्राई करे हैं, जैसे मन्नत, गुलशन, पहलवान, सुखदेव और गरम धरम, हवेली, लेकिन इस बार कुछ अलग ट्राई करना था। बार बार सेम खाना खा खा के बोर हो चुके थे, तो मैंने फटाफट से रिसर्च करी और निकाली एक ऐसी अमेजिंग जगह कि आपको वहां लेके चलेंगे और आप भी कहोगे कि वाओ क्या जगह है। तो गूगल पे हमने देखा और मैप में तो हमें वो कहीं और ही लेके चला गया। फिर हमने दोबारा से सर्च किया और पहुंच गए अपने डेस्टिनेशन पे। तो ये देखिए हम पहुंच चुके हैं। ऐसे पिक में देख के आपको समझ में नहीं आएगा, आगे चल के बताएंगे यहाँ पे क्या स्पेशल होने वाला है, लेकिन है बहुत ही मजेदार। तो हम दोनों माँ बेटी मटक मटक के स्टाइल मारते हुए पहुंच गए हैं वहां पे। तो सबसे पहले जब आप एंट्री करोगे तो आप देखोगे कि यहाँ पे एक बहुत ही बड़ा सा, ये देखिए, हार्ट हार्ट शेप में आपको यहाँ पे एक सेल्फी पॉइंट मिलेगा। यहाँ पे पति के साथ बहुत प्यारी प्यारी पिक्स करा सकते हैं। और यहाँ पे थोड़ी सी ओवर एक्टिंग करने के बाद हम चलते हैं अंदर, क्योंकि हमें भूख बहुत जोरों की लगी है, इसलिए हम बाहर ज़्यादा कुछ एक्सप्लोर नहीं कर रहे हैं अभी। और यहाँ चल रहा है बहुत ही लाउड म्यूजिक, और म्यूजिक सुनते ही मेरा तो भैया डांस निकलने लग रहा है, मन कर रहा है जम के मैं नाच लूं, खाऊंगी बाद में। तो अब चलते हैं अंदर की तरफ, और ये बड़ा सा गेट देख के तो राजा महाराजाओं वाली फीलिंग आ रही है। तो पति को दिया इशारा कि जल्दी आओ, जल्दी जल्दी आओ, भूख बहुत जोरों की लगी है। जैसे ही अंदर घुसे तो देखते हैं यहाँ पे बच्चों के लिए कुछ स्पेशल है, और मेरे तो बेटी देखते ही बड़ी खुश हो गई इसको। और फिर उन्होंने बोला मम्मा मुझे हेलो करना है इसको। मैंने कहा ठीक है बेटा, अभी कराती हूँ, अभी कराती हूँ। तो ये देखिए इसने किया हैंडशेक। मैं कहा बेटा तू भी कर ले भाई। और उसके बाद हमने की फिर से थोड़ी सी मस्ती। तो मस्ती करने के बाद हम चल दिए हैं अंदर। तो एंट्री हमने कर ली है। तो सबसे पहले आपको दिखाते हैं कि ये देखिए साइड से यहाँ पे भी टेबल लगी हुई है, लेकिन यहाँ पे कोई भी नहीं बैठा है, क्योंकि सबसे इंटरेस्टिंग जो चीज़ है वो आपको सामने दिखाई दे रही है स्क्रीन पे। इतनी बड़ी स्क्रीन लगी हुई है जहाँ पे ट्रैक है, और आप नीचे देखिए यहाँ पे पूरा ट्रैक बना हुआ है, प्लेटफॉर्म बना हुआ है हर एक टेबल पे। तो यहाँ पे जो खाना है वो ट्रेन से सर्व होता है, इसीलिए ये बहुत ही मज़ेदार है। तो ये है हमारी टेबल, और ये भैया साफ कर रहे हैं टेबल को। बहुत ही अच्छे भैया थे दोनों, दोनों ने हमें खाना सर्व किया और बहुत ही अच्छे थे, बहुत ही हेल्पफुल थे। और ये हमारी टेबल पे जो है ये ट्रैक है, और यहाँ पे हम बैठेंगे और यहाँ पे इस ट्रेन, इस ट्रैक पे ट्रेन आएगी खाना लेके।
तो यहाँ पे मैंने अपने पति को दे दिया है काम कि आप देखो मेन्यू, और वो अपना सर पकड़ के बैठ गए हैं कि सबसे मुश्किल काम मुझे ही पकड़ा दिया है। और बच्चे इतने ज़्यादा एक्साइटेड हैं कि वाह मम्मा ट्रेन से खाना आएगा, वो भी फर्स्ट टाइम मैं ऐसे रेस्टोरेंट में आई हूँ, इससे पहले मैं कभी नहीं गई हूँ। वैसे मैंने सुना है दिल्ली में भी ऐसा कुछ है, बट मैं नहीं गई हूँ। तो ढाबे का नाम है ये Resham Dhaba, और ये दिल्ली में भी है और इनकी जो सेकंड ब्रांच अब यहाँ पे भी आ गई है murthal में। तो ये जो सामने एक बहुत बड़ी सी स्क्रीन लगी हुई है, इसमें दिखा रहे हैं कि ट्रेन कैसे जा रही है खाना लेके। तो हम एक ट्रेन आ रही है, हमें लगा हमारा खाना लेके आई है, तो हम देख रहे हैं और बच्चे भी देख रहे हैं कि वाह ट्रेन में खाना आ रहा है, वो फर्स्ट टाइम ऐसा कुछ देख रहे हैं तो मज़ेदार तो है ही। तो ये आ गई है, इन हमारे साइड वालों का खाना आ गया है। और ये देखिए खाना देने के बाद ट्रेन रिवर्स हो जाती है, बैक गियर लग जाता है उसका और वो चली जाती है। सबकी टेबल पे प्लेटफॉर्म नंबर लिखा हुआ है। जब आपकी ट्रेन आएगी तो जो बारह ट्वेल्व लिखा है उसके नीचे एक लाइट है, वो लाइट रेड हो जाएगी और तब आपकी ट्रेन आएगी। तो बहुत देर से हम वेट कर रहे हैं कब हमारी ट्रेन आएगी, और हमें बहुत ज़ोरों की भूख भी लगी है। तो ट्रेन अभी तक हमारी आई नहीं है और खाना का हम इंतज़ार कर रहे हैं। हमने काफ़ी कुछ ऑर्डर किया है और बहुत ही जो यहाँ का स्पेशल है वो भी ऑर्डर किया है, वो मैं आपको दिखाऊंगी आगे वीडियो में। तो इतने इंतज़ार कर ही रहे थे कि जो भैया हैं डोसा लेके आए, और मैंने कहा ये क्या है, आप ऐसे क्यों लेके आए हो, ट्रेन से क्यों नहीं आया हमारा खाना? तो भैया बोले कि ये बहुत बड़ी प्लेट है तो उस पर गिर जाएगी इसलिए नहीं आया। तो इतने बात कर ही रहे थे कि हमारी ट्रेन जो है, हमारा यहाँ का जो हम सबसे स्पेशल प्लेटर है वो हमने मंगाया था, तो वो लेके आ गई है। तो हमने अपना खाना जो है ले लिया है। तो ट्रेन थोड़ी देर तो खड़ी रहती है कि आराम से ये खाना उठा लें और उसके बाद वो चली जाती है। तो ये मंगाया है मैंने, ये मैं आपको आगे दिखाऊंगी क्या क्या है इसमें और क्या इसका टेस्ट है। तो ट्रेन हमारी अभी भी खड़ी हुई थी, थोड़ी देर खड़ी रहने के बाद वो चली गई है। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने ली है ग्रीन चटनी, इन्होंने दो चटनियाँ दी थी तो मैंने ली है ग्रीन चटनी, और जो जो मैं खाने वाली थी वो मैंने सबसे पहले निकाल लिया। ये कोई रोल थे, मुझे समझ में नहीं आए। ये लिया मैंने मशरूम, पनीर ऑलरेडी मैं ले चुकी हूँ, चाप इसमें थी वो मैंने ले ली है। और ये देखिए ये है पनीर, तंदूरी पनीर है ये, और इसको मैं बिना चटनी के तो खा नहीं सकती क्योंकि मुझे चटनी बहुत पसंद है, तो मैं इसको खाती हूँ और टेस्ट करके बताती हूँ आपको। बहुत ही बहुत ही बहुत ही टेस्टी है ये, सच में। प्लेटर बहुत खाए हैं लेकिन ये वाला बहुत ही ज़बरदस्त था, एक बार ट्राई करना तो बनता है बॉस, तो ये ज़रूर ट्राई करना। तो यहाँ पे इन्होंने मसालेदार दी है प्याज, और दो तरीके के चाप दी है, पनीर दिया है, कबाब दिए हैं, हरा भरा कबाब, और भी बहुत कुछ है। तो ये सारी चीज़ें मैंने ट्राई की और मुझे इनका टेस्ट बहुत ही अच्छा लगा। तो आज तो मैंने रख दिया है अपनी डाइटिंग पे पत्थर और मैं भर के खाने वाली हूँ। वैसे डोसा मैंने इसलिए मंगाया था कि कुछ हेल्दी खाऊं, लेकिन ये भी सही है, चलो कभी-कभी तो चलता है। लेकिन डोस ये प्लेटर आने के बाद डोसा रखा है साइड में, कोई डोसे को पूछ नहीं रहा है कि भैया कोई मुझे भी खा लो। और ये है हरा भरा कबाब जो कि मैंने चटनी लगाई और मज़े से खाया। वाह, बहुत ही मज़ेदार। बच्चों के लिए अभी और भी कुछ ऑर्डर किया है। साइड वालों की ट्रेन जो है वो पलट गई है, बच्चे हाथ वाथ मार देते हैं इसलिए बोलते हैं कि ध्यान रखें। तो यहाँ पे हमारा पिज़्ज़ा भी आ गया है और पिज़्ज़ा देखिए कितना टेस्टी लग रहा है देखने में ही, बहुत ही यम्मी है।
काफ़ी अच्छे से बेक किया गया है, काफ़ी क्रंची भी है इसका जो बेस है और बहुत सारी चीज़ है इसमें जो कि दिख ही रही है। तो फटाफट बच्चे तो चिल्लाने लगे जल्दी जल्दी पिज़्ज़ा दो पिज़्ज़ा दो। तो मैंने बच्चों को सबसे पहले पिज़्ज़ा दिया और पिज़्ज़ा आया है तो मैं भी ज़रूर ट्राई करने वाली हूँ। टेस्ट तो एटलीस्ट करूँगी ही, बहुत ज़्यादा चीज़ है तो ज़्यादा तो नहीं खा सकती हूँ इसको। तो मैंने ली एक स्लाइस और टेस्ट करके बताती हूँ। ओए होए, चीज़ देखिए इसमें बहुत ही मज़ेदार, वाओ। फिर मैंने अपने पति को बोला लो लो जल्दी से तुम भी टेस्ट कर लो, झूठा खाओ प्यार पड़ता है। तो मेरे हस्बैंड ने एक बाइट ली, फिर मैंने एक और बाइट ली, फिर मैंने बोला अब मेरी दो बाइट हो गई, अब बाकी का तुम खा लो। तो उन्होंने खा लिया। अब ये जो प्लेटर है इसके बारे में बताती हूँ कि ये जो इन्होंने मसालेदार प्याज दी है ना, ये बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही टेस्टी। इसने ना कहते हैं ना सोने पे सुहागा वाला काम किया है इसने प्लेटर में। और बाकी तो मैंने कुछ छोड़ा नहीं है, शिमला मिर्च टमाटर तक सब खा गई हूँ मैं। खाना मैं बिल्कुल वेस्ट नहीं करती हूँ, मुझे खाना वेस्ट करना बिल्कुल पसंद नहीं है। और यहाँ, यहाँ पे मैंने निकाला हैंकी, साइड में एक आंटी मुझे देख रही थी तो मैंने क्लीन किया और फिर से ऐसे ही आंटी की नज़र बची, फिर से मैंने ठूसना शुरू कर दिया। और बच्चे भी मस्त पिज़्ज़ा एंजॉय कर रहे हैं, उन्हें भी बहुत पसंद आया। और मेरी बेटी को आप देख ही सकते हैं, ये देखो नौटंकी में कहीं कमी नहीं है। देखो मम्मा क्लीन, मम्मा क्लीन, हर एक बाइट खानी है और उसको क्लीन करवाना है, पूरा दिन यही यही करती रहती है। ये जो रोल मैं खा रही हूँ इसका पता ही नहीं मुझे ये था क्या, लेकिन इसके अंदर कुछ स्टफिंग थी और लेकिन काफ़ी टेस्टी था और बाहर से काफ़ी क्रंची भी था। तो ओवरऑल खाने को मैं ये बोलूँगी कि काफ़ी टेस्टी खाना है यहाँ पे और एक बार आपको आके ट्राई ज़रूर करना चाहिए। और ये जो डोसा रखा हुआ है साइड में, ये इसका कोई नहीं खा रहा है। मैं अपने हस्बैंड से कह रही हूँ प्लीज़ आप इसको फिनिश कर देना। तो हस्बैंड कह रहे हैं हाँ सब कुछ मेरे पेट में डाल दो तुम। मैंने कहा बाकी सब मैं निपटा दूंगी, बस तुम डोसा देख लेना। तो इन लोगों ने दो तरह की चटनी जो है सर्व की थी। ये जो चटनी है ये मैंने अभी तक टेस्ट नहीं करी है, सिर्फ ग्रीन वाली खाई थी, तो ये भी टेस्ट करके देखती हूँ। तो इसका भी टेस्ट काफ़ी अलग था और ग्रीन चटनी से एकदम डिफरेंट था इसका टेस्ट। तो खाना तो मैं ऐसे खा रही हूँ जैसे पता नहीं मैं कितने सालों से भूखी हूँ। और ये देखिए सब कुछ मैं चट कर चुकी हूँ, कुछ नहीं छोड़ा है, थोड़ा सा डोसा बचा है, बहुत ही थोड़ा सा। मैं अपने बेटे को कह रही हूँ बेटा तू निपटा दे इसको। और खाना खाने के बाद मीठा ना आए ऐसा तो हो ही नहीं सकता। तो यहाँ पे मंगाए हमने गुलाब जामुन। जिस तरह से इन्होंने सर्व किए हैं देख के मज़ा आ गया। तो इसको मैंने टेस्ट किया और ये इतने अच्छे थे, एकदम मुंह में घुल रहे थे और एकदम गरम गरम थे। खाना खाने के बाद पतिदेव से रिव्यू मांगा तो उनको भी बोला, ये भी बोलते हैं कि वाह मज़ा आ गया। यहाँ पे मीठा ऑलरेडी खा चुकी हूँ, इतना अच्छा टेस्ट हो रहा है तो गुड़ तो मैं नहीं खाने वाली हूँ और ना ही मैं खाने वाली हूँ सौंफ और मिश्री। लेकिन हमेशा की तरह मेरे बेटे और बेटी को टिश्यू में थोड़ी सी मिश्री तो चाहिए, तो उन्होंने रख लिया है। यहाँ से लिया, टिश्यू निकाला और फटाफट से मिश्री रख ली। इस पे नोटिस लिखा है कि आप अब ट्रेन को बिल्कुल टच ना करें, सामान जो है ट्रैक से थोड़ा दूर रखें क्योंकि वो गिर सकता है सामान।
तो बिल हमारा आ चुका है, मेरे हस्बैंड बिल पे कर रहे हैं और मैं आपको दिखाती हूँ। ये है Resham Dhaba, murthal mein resham dhaba. थोड़ा सा सुखदेव से ये आगे है, जब आप आगे आएंगे तो देखेंगे Resham Dhaba है, बिल्कुल हाईवे पे ही है ये। तो यहाँ पे बिल हमने पे कर दिया है और आप देखेंगे कि सामने जो आपको एक ब्लैक शर्ट में टाई लगाए हुए सर दिखाई दे रहे हैं, ये यहाँ पे मैनेजर हैं मलिक साहब जी। तो आप यहाँ जब आएंगे और आप बोलेंगे हम Aditi's Kitchen के थ्रू आए हैं तो आपको यहाँ पे टेन परसेंट ऑफ मिलेगा खाने पे। तो हमने खाना हमने खा लिया है और हम जब आए थे तो बहुत जल्दी में थे, अंदर फटाफट आ गए थे क्योंकि हमें भूख लगी थी, तो हमने बाहर कुछ भी एक्सप्लोर नहीं किया था। तो बाहर भी मैं आपको दिखाती हूँ कि क्या-क्या चीज़ें वहाँ पे हैं और हम चल दिए हैं अब बाहर की तरफ। तो मेरे हस्बैंड जो हैं अपना हलवाई जैसा पेट लेके बेटी का हाथ पकड़ के बाहर निकल दिए, निकल चुके हैं और मैं भी इनके पीछे पीछे मटकती हुई आ गई हूँ बाहर। और बाहर आते ही आप देखेंगे ये इतना बड़ा सा स्टेज लगा हुआ है। यहाँ पे आप अपने ग्रुप के साथ आ सकते हैं और अपनी पसंद की, अपनी चॉइस के सॉन्ग चला सकते हैं, चलवा सकते हैं और डांस कर सकते हैं, इंजॉय कर सकते हैं। काफ़ी सारी शॉप भी है यहाँ पे। और ये देखिए लाइटिंग, आप देखिए कितनी ज़बरदस्त लाइटिंग है, ऐसा लग रहा है जैसे कोई फेस्टिवल है यहाँ पे और बहुत ही अलग ही वाइब है यहाँ की, बहुत ही मज़ेदार है। तो यहाँ पे अब मैं आपको दिखाती हूँ कि क्या-क्या है यहाँ पे। बहुत सारे झूले लगे हुए हैं, तो आप इस, इस पे भी आप अपने बच्चों को बिठा सकते हैं। यहाँ पे ये आजकल बहुत ट्रेंड में है, ट्रेंडिंग है कि इस पे खड़े होके आप रील्स बनवा सकते हैं। और एक ही कोई गेम है, ये इग्लू की शेप में बनाया हुआ है, इसके अंदर बहुत सारी बॉल हैं और हवा का प्रेशर से ये बॉल जो है ये उड़ रही हैं। तो मेरा बेटा बहुत एक्साइटेड हुआ इसको देख के, बोला नहीं मम्मा मुझे भी करना है ये। तो फटाफट से उसको दिलाई टिकट और अंदर घुसाया। ये हंड्रेड रुपये हंड्रेड रुपीज़ की ये टिकट थी और मेरी बेटी को इसमें नहीं जाना था, बोली मुझे नहीं जाना, भाई को भेज दो। तो वो बाहर खड़े होके ही एंजॉय कर रही थी। ये देखिए, इसके बाद बच्चों ने किया इसमें खूब एंजॉय, मेरे बेटे ने फुल एंजॉय किया। तो मैं देखती हूँ और भी क्या-क्या चीज़ें आपको दिखाती हूँ। ओपन में भी कुछ चेयर्स हैं यहाँ पे, जो यहाँ पे भी बैठ के आप कुछ खा पी सकते हो, लेकिन वही बात है जब अंदर इतने अच्छे से सर्व होगा ट्रेन के द्वारा तो आप बाहर बैठ के बिल-, बैठना बिल्कुल पसंद नहीं करोगे। तो ये देखिए, ये है सेल्फी पॉइंट और यहाँ पे साइड में एरोप्लेन है। तो मेरी बेटी बोली मम्मा मुझे इसमें बैठना है, तो फटाफट से हमने बिठाया भूविका को एरोप्लेन में और इसकी भी टिकट हंड्रेड रुपीज़ थी। तो वो एंजॉय कर रही थी, फुल मज़े कर रही थी। तो बच्चों के लिए भी यहाँ पे काफ़ी कुछ है, बच्चे भी यहाँ पे आके फुल एंजॉय करेंगे और खाना तो अच्छा है ही, मुझे बहुत पसंद आया। और ये देखिए बिल्कुल इसके साइड में यहाँ पे भी आप गेम खेल सकते हैं इस पे भी। और सामने आप देखेंगे तो एक बहुत बड़ा सा मिक्की माउस है, तो बच्चे इसमें भी इंजॉय कर सकते हैं। तो काफ़ी कुछ है यहाँ पे। और एकदम सामने आप जो मैंने पहले भी दिखाया था आपको सेल्फी पॉइंट, मैंने अपने पति से बोला कि चलो हम भी कुछ पिक्स यहाँ पे क्लिक कराते हैं। तो मेरे शर्मीले पति बोले कि नहीं नहीं मुझे बहुत शर्म आ रही है। तो फिर मैंने अपने बेटे को बोला बेटा प्लीज़ खींच दो हमारी एक आध फ़ोटो। और अपने शर्मीले पति को थोड़ा मैंने मनाया तो वो मान गए और फिर हमने एक दो फ़ोटो क्लिक कराई। ये देखिए।
बड़ी मुश्किल से ये फ़ोटोज़ क्लिक कराई हैं, उसमें भी शर्मा रहे थे। उसके बाद हम निकल दिए वापस घर की तरफ और murthal से वेव सिटी जाने में लगता है एक घंटा। तो, तो आज का डिनर, आज की लॉन्ग ड्राइव बहुत ही मज़ेदार थी और हम रात को 11 बजे अपने घर पहुंच गए थे। वेव सिटी में हम एंटर कर चुके हैं। रात का नज़ारा मैं ऑलरेडी दिखा चुकी हूँ, वेव सिटी का कितनी जगमग जगमग करती है। तो वीडियो कैसी लगी है कमेंट करके ज़रूर बताना और वहाँ ज़रूर जाना, लाइक करना वीडियो को। मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय और बहुत ही मज़ेदार वीडियो आती रहेंगी आगे भी। Bye bye.